सर, असूलन ऐसे होता है कि पहले सोसाइटी Master Plan लॉन्च करती है, then बैलेटेड मैप, लेकिन New City Paradise में अभी तक Master Plan तो लॉन्च हुआ नहीं, तो बैलेटिंग सोसाइटी कैसे करने जा रही है?
बेसिकली जिस तरह New City Paradise जब प्रोजेक्ट लॉन्च हुआ था तो उनकी बहुत कुछ पॉजिटिव पॉइंट भी थे, कुछ प्रोज थे, कुछ कॉन्स थे। सबसे पॉजिटिव पॉइंट ये था कि New City Paradise को 4250 कनाल के एनओसी के साथ लॉन्च किया गया था। सेकंड इज़ जो सबसे बड़ा बेनिफिट था वो New City Paradise का एक्सेस था फ्रॉम ग्रैंड ट्रंक रोड और इसके साथ साथ मेन एम वन मोटरवे पे बुरहान जल्लो इंटरचेंज पे बिल्कुल उसके जीरो किलोमीटर के फासले पे था। ये दोनों बहुत बड़े प्रोज थे कि जब भी हम New City Paradise, अगर आपका ताल्लुक हसन अब्दाल से है, आपकी नेबरिंग सिटीज़ से ताल्लुक है, हसन अब्दाल हो गया, वाह कैंट हो गया, हरो हो गया या डिफरेंट खजरू हो गया, इन एरिया से ताल्लुक है, तो New City Paradise की लोकेशन आपके लिए सबसे ज़्यादा फीजिबल बनती थी। अब सेकंड पार्ट आता है इसमें वो डिलीवरी का, कि New City Paradise की इंतजामिया ने जैसे ही प्रोजेक्ट को लॉन्च किया तो साइट पे मशीनरी की बहुत ज़्यादा हैवी मूवमेंट की, उससे साइट पर डेवलपमेंट की पेस जो है वो काफ़ी अच्छी हो गई। कि जब भी शुरू में वीडियोस देखते थे, आज भी आप साइट विजिट करते हैं तो आपको साइट में डिफरेंस देख के फिजिकली फील होता है कि यस, कि सोसाइटी काम कर रही है। थर्ड पार्ट होता है कि उसकी मार्केटिंग स्ट्रेटजी, यानी सोसाइटी जो मार्केटिंग स्ट्रेटजी बनाती है वो किस तरह से बनाती है। हमें मार्केटिंग में अगर ब्रांड वाइज काउंट करूँ तो कैपिटल स्मार्ट को देख लें, ब्लू वर्ल्ड को देख लें, उनकी मार्केटिंग स्ट्रेटजी इतनी अच्छी है, इतनी पॉजिटिव है कि आप ब्लू वर्ल्ड सिटी को देखें, वो मार्केट में कभी एक दिन का भी ऐसा टाइम फ्रेम नहीं होता कि उनकी मार्केट में प्रेजेंस ना हो। वो कोई ना कोई एक्टिविटी करके, अगर साद नज़ीर नवाज शरीफ से मिलने गए, उसकी तस्वीर एक पब्लिक होगी, उस तस्वीर से मार्केटिंग देखें कि महीना डेट जो है वो मार्केटिंग होती रहेगी। अगर साद नज़ीर साहब की मुलाकात हुई है विद जाहिद साहब, जाहिद रफ़ीक साहब, तो उसकी जो तस्वीर पब्लिक होगी तो उसमें आपको महीना डेट की मार्केटिंग मिलेगी। तो ब्लू वर्ल्ड सिटी की इंतजामिया या कैपिटल स्मार्ट की इंतजामिया अपने ब्रांड वैल्यू को इस तरह से रिटेन करती हैं कि अपनी डेली बेस पे जो एक्टिविटीज़ हैं उनको पब्लिक करते हैं। उन एक्टिविटीज़ को पब्लिक करने से जब सेल्स पार्टनर, फिर सब सब authorise sales partner, different लोग या क्लाइंट्स इटसेल्फ उसको शेयर करते हैं डिफरेंट ग्रुप्स में, तो उनका ट्रस्ट बनता है उस ब्रांड पे। अब ब्लू वर्ल्ड सिटी की साइट पर डेवलपमेंट की स्पीड देख लें और New City Paradise की डेवलपमेंट की स्पीड देख लें, तो मेरा ख्याल है कि New City Paradise की एक्चुअल लैंड की डेवलपमेंट की स्पीड ज़्यादा अच्छी है as compare to Blue World City. Blue World City ने साइट पे मेकअप पे ज़्यादा काम किया हुआ है, यानी गेट बहुत अच्छे बनाए हुए हैं, हॉर्स मैस्कट्स बना दिए, थीम पार्क बना दिए, बट उनतालीस सेक्टर्स में से जब तक उन्होंने लॉन्च किए हुए हैं ओवरसीज और जनरल के, सिर्फ दो या तीन सेक्टर डिलीवर किए हैं। हालांकि ऑन the counter side अगर आप कंपेरिजन करते हैं New City Paradise की साइट को, तो वहाँ पे एटलीस्ट जाके तकरीबन आपको छः से सात हज़ार कनाल का रकबा ऐसा मिलता है जो सोसाइटी ने छः से आठ माह में डिलीवर कर दिया है। अब New City Paradise की मैनेजमेंट मार्क कहाँ पे कर रही है, लैग कहाँ पे कर रही है, उनकी मार्केटिंग जीरो है, बिल्कुल जीरो। अब न्यू सिटी की पैराडाइज की मार्केटिंग इस तरह चेक कर लें, क्या किसी के पास Master Plan मौजूद है? नहीं। क्या किसी के पास ये पता है कि जो पहला लॉन्च होने वाला ब्लॉक है उसका नाम क्या है? नहीं। क्या किसी को ये पता है कि New City Paradise के जो ब्लॉक्स हैं उनके नाम क्या हैं? ब्लू, जैसा ब्लू वर्ल्ड सिटी में नाम था वाटर फ्रंट, सेम उस तरह वाटर फ्रंट नाम रखा हुआ है। क्या ब्लू वर्ल्ड सिटी में जो नाम था जिस तरह Awami Block, सेम आपने रेप्लिका रखा हुआ है या कॉपी किया हुआ है Awami Block. अब इस तरह की चीज़ों को ब्रांड वैल्यू से अगर आप रिलेट करें तो ब्रांड वैल्यू तब बनती है जब आपके पास मार्केट में कोई डिस्टिंक्शन मौजूद होती है। जैसा कि New City Paradise के डेवलपर्स के पास आप अगर कंपैरिजन करें तो तीस साठ की डेवलपमेंट का रिकॉर्ड है, यानी कि मिड नाइन्टीज़ में उन्होंने काम स्टार्ट किया था न्यू सिटी फेज़ वन से, फिर फेज़ टू उन्होंने डेवलप किया, न्यू सिटी आर्केड डेवलप किया। ये वाली साइड को आप देख लें तो डेवलपमेंट का रिकॉर्ड जो है New City Paradise की मैनेजमेंट के पास ज़्यादा है, लेकिन उनके पास जो मार्केटिंग का रिकॉर्ड है वो कंपेरिजन टू जो करंट ब्रांड्स है मार्केट में उनमें देखें तो उस लिहाज से बिल्कुल ज़ीरो है। तो मेरा ख्याल है कि New City Paradise की इंतजामिया को इस चीज़ पर फोकस करना चाहिए कि पहले हम Master Plan लॉन्च करें, फिर Master Plan बताएँ कि हम ये वाला डिस्ट्रिक्ट या ये वाला सेक्टर बैलेट करने जा रहे हैं, तो इससे मार्केट में किसी ब्रांड को समझ तो आए, किसी प्रोडक्ट की प्रॉपरली क्लाइंट्स को समझ तो आए। अभी डीलर्स को, सेल्स पार्टनर को, उन्हीं को नहीं पता कि कौन सा ब्लॉक लॉन्च होने जा रहा है, किस ब्लॉक में क्या प्लॉट्स होंगे। जब डीलर्स को या आप कह लें सेल्स पार्टनर को ये बात नहीं पता तो क्लाइंट्स को कम्युनिकेट कहाँ से होगी। अब ब्लू वर्ल्ड सिटी की मैं अगर मैं एग्जांपल दी शुरू में, तो वो अपने डीलर्स के साथ इतना अच्छा कम्युनिकेट करते हैं, छोटी छोटी बात को लेकर कम्युनिकेट करते हैं कि साइट पे आज ये हुआ, ये चीज़ें होने जा रही हैं, ये चीज़ आगे जाके फ्यूचर में होगी, तो वो प्रोडक्ट उतना ही मार्केट ज़्यादा होता है। तो मेरा ख्याल है कि New City Paradise की इंतजामिया को इस बात को अपनी प्रायोरिटी बेस पे देखना चाहिए ताकि ब्रांड की वैल्यू जो अपनी जगह रिटेन हो सके।